मेरे प्यारे देश वाक्षियों, नमस्कार. कुरोना के खिलाप देश आज फिर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहा है। कुछ सब्ता पहले तक थित्या समली हुई थी, और फिर ये कुरोना की दूसरी बेव तुफान बनकर आ गई। जो पीडा आपने सही है, जो पीडा आप सह रहे हैं, उसका मुझे पूरा एसास है। जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है, मैं सभी देश वास्चों के तरफ से उनके प्रती संवेदनाई व्यक्त करता हूँ। परिवार के एक सदस्य के रूप में मैं आपके दुख में शामिल हूँ। चुनवती बड़ी है, लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प, अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है। साथियों, अपनी बात को विस्तार देने से पहले मैं देश के सभी डॉक्टरों, मेडिकल स्टाप, पैरा मेडिकल स्टाप, हमारे सभी सफाई कर्मचारी भाई भेहन, हमारे एंबूलेंस के ड्राइवर्स, हमारे सुरक्षाबल, पुलीस कर्मी, सभी की सराना करूंगा। आपने कोरोना की पहली वेव में भी अपना जीवन दाव पर रगाकर लोगों को बचाया था। आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार, अपने सूख, अपनी चिंता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं। साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है त्याज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले, अर्थात कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए। किसी भी परिस्तीती से निपटने के लिए हम सही निर्णय लें, सही दिशा में प्रहास करें, तभी हम विजय हासिल कर सकते हैं। इसी मंत्र को सामने रख कर आज देश दिन रात काम कर रहा है। बीते कुछ दिनों में जो फैसले लिये गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे। इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है। इस विशे पर तेजी से और पूरी सम्वेदन सिल्ता के साथ काम किया जा रहा है। केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइवेट सेक्टर, सभे की पूरी कोशिश है कि हर जरुरत मन को आक्सिजन मिले। आक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं। राज्यों में नए ऑक्सिजन प्रांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुँचाने हो, और द्योगी इकाईयों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो, ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है। साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बड़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है। आज जन्वरी फरवरी की तुलना में देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोड़क्शन हो रहा है। इसे अभी और तेज किया जा रहा है। कल भी मेरी देश की फार्मा इंडिस्ट्री के बड़े जो प्रमुक लोग हैं, उसके जो एक्षपर्ट लोग हैं, उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है। प्रोड़क्शन बढ़ाने के लिए हर तरीके से दवाई कंपनियां की मदद ली जा रही है। हम सौगफाग्य साली हैं कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है, जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है। इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है। कुछ शहरों में ज़्यादा डिमान को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं। साथियों पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे। उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन्स के लिए काम शुरू कर दिया था। हमारे वैज्ञानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाश्यों के लिए वैक्सिन्स विख्षित की हैं। आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सिन भारत में हैं। भारत की कोल्ड चेन विवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास हैं। इस प्रयास में हमारे प्रावेट सक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रदर्शन किया है। वेक्सिन्स की एप्रूबल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रेक पर रखने के साथ ही सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है। यह एक टीम एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वेक्शिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान सुरू कर पाया। टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेत्रों तक जरूरत मन लोगों तक वेक्शिन पहुँचे। दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वेक्शिन डोस दिये गए हैं। आज कोरोणा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वरकर्स, फ्रंट लाइन कोरोणा वारियर्स और सीनियर सिटिजन्स के एक बड़े हिस्से को वेक्शिन का लाब मिल चुका है। साथियों, कल ही वेक्शिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है। एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वेक्शिनेट किया जा सकेगा। अब भारत में जो वेक्शिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीदे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा। इस बीच गरीबों, बुजरगों, नीबने मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग, 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वेक्शिन कारकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा। पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुप्त वेक्शिन मिलती रहेगी जिसका फाइदा जैसा मैंने कहा हमारे गरीब परिवार हो, हमारे मद्यमबर, निम्मद्यमबर के परिवार हो, वो उनका लाब उठा सकेंगे। साथियों, हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए हैं और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयासे भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितो प्रयास का तरीका यही रखा जाए। वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी। राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी। मेरा राज्य प्रशासन से आग्र है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाए रखे। उनसे आग्र करे कि वो जहां है वही रहे राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जिस शहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा। साथियों पिछली बार जो परिस्तित्यां थी वो अभी से काफी बिन्न थी तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल इंफा सक्टर नहीं था। आप याद करिए देश की क्या स्थित्य थी। कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं, पी पी इए का कोई प्रोड़क्शन नहीं, हमारे पास इस बिमारी के ट्रीट्मेंट के लिए कोई खास जानकारी भी नहीं, लेकिन बहुत ही कम समय में हमने इन चीजों में सुधार किया, आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुत ही अच्छी एक्सपर्टीज हासिल कर ली हैं, वो ज्यादा से ज्यादा जीवन बचा रहे हैं। आज हमारे पास बड़ी मात्रा में PPE कीट्स हैं, लैप्स का बड़ा नेटवर्ग हैं और हम लोग टेस्टिंग की सुविदा को निरंतर बढ़ा रहे हैं। साथियों, देश ने कोरोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैरिय से लड़ाई लड़ी हैं। इसका स्रे आप सभी को, सभी देशवास्यों को ही जाता है। अनुशाशन और धैरिय के साथ कोरोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं। मुझे विश्वास हैं, जन्भागीदारी की ताकत से हम कोरोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे। आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग, कई सामाजिक संस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुंचाने में दिन राज जुटे हैं। दवाई पहुंचाना हो, खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो, लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं। मैं इन सभी के सेवा भाव को आदर पुर्वक नमन करता हूं और देशवासियों से अपील करता हूं कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देशवासी आगे आएं और जरूरत मंदों तक मदद पहुंचाएं। समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे। मेरा युवास साथ्यों से अनुरोध है को अपनी सोसाइटी में महले में एपार्टमेंट्स में छोटी छोटी कमीटियां बनाकर कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें। हम ऐसा करेंगे तो सरकारों को न कभी कंट्रेंडमेंट जोन लगाने की जरूरण पड़ेगी न करव्यू लगाने की जरूरण पड़ेगी और लोगडाउन का तो सवाली नहीं उड़ता है। आवस्क्ता ही नहीं पड़ेगी। स्वच्छता अभियान के समय देश में जागरुकता फैलाने के लिए मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी। छोटे छोटे बालक पाचवी, साथवी, आचवी, दसवी पड़ने वाले उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया था, उन्होंने बड़ों को भी स्वच्छता का संदेश दिया था। आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हूँ। प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है कि ऐसे संकट की घड़ी में वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं उसे और बढ़ाएं। इसके साथ ही इसके लिए भी काम करें कि डर का माहोर कम हो सके। लोग अफ़ा और ब्रह्म में ना आएं। साथियों, आज की स्थिती में हमें देश को लोग डाउन से बचाना है। मैं राज्यों से भी अनुरोत करूँगा कि वो लोग डाउन को अंतिम विकल्प के रूप में ही इस्तेमाल करें। लोग डाउन से बचने की भरपूर कोशिश करनी हैं और माइक्रो कंटेंडमेंट जोन पर ही ध्यान के इंदित करना है। हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे और देश वास्यों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे। साथियों, आज नवरात्री का आखरी दीन है। कल रामनोमी हैं और मर्यादा पुरसोतम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है कि हम मर्यादाओं का पालन करें। कोरोना के इस संकटकाल में, कोरोना के बचने के जो भी उपाय है, कुरुपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए। दवाई भी, कड़ाई भी इस मंत्र को कभी भी भूलना नहीं है। यह मंत्र जरूरी है, वैक्सिन के बाद भी जरूरी है। रमजान के पवित्र महने का भी आज सात्मा दीन है। रमजान हमें धैरिय, आत्मसयम और अनुशाचन की सीख देता है। कोरोना के खिलाब जंग जीतने के लिए अनुशाचन भी उसकी भी उतनी ही जरूरत है। जब जरूरी हो, तभी बाहर निकले। कोविड अनुशाचन का पूरा पालन करे। मेरा आप सभी से यही आगर हैं। मैं आपको फिर यह भरोसा देता हूँ। आपके इस साहस, धैरिय और अनुशाचन के साथ जुड़कर आज जो परिस्तित्या हैं उन्हें बदलने में देश कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा। आप सभी स्वस्त रहें, आपका परिवार सकते हैं।